दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप खल, खली या फिर पशु आहार का wholesale का बिज़नेस शुरू कर सकते हो। इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा कि सस्ते से सस्ता खल, खड़ी या पशु आहार आप कहां से खरीद सकते हो, इस business में कितना इन्वेस्टमेंट लगता है और कितना प्रॉफिट मार्जिन होता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए ये एक ऐसा business है जिसे आप किसी भी शहर में कर सकते हो, किसी भी गांव में शुरू कर सकते हो, क्योंकि जो कस्टमर होता है वो ऐसे लोग होते हैं जो पशुधन रखते हैं या फिर डेयरी चलाते हैं या फिर किसान लोग होते हैं जो अपने पशुओं को देने के लिए ये प्रोडक्ट उपयोग में लेते हैं। जैसे कि किराने की शॉप होती है, वहाँ पे आपको ज़्यादा मंदी नहीं देखनी पड़ती है। इसी प्रकार इस business में भी आपको ज़्यादा मंदी नहीं देखनी पड़ती है। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि सस्ते से सस्ता आप कहाँ से खरीद सकते हैं। उससे पहले मैं आपको पूरी प्रोसेस समझा देता हूं ताकि आप उसकी कॉस्टिंग वगैरह निकाल पाएं कि कित-, कैसे आपको मिलती है खल और सस्ती से सस्ती आप कैसे ले सकते हैं। देखिए क्या होता है कि सरसों या कपास के जो बीज होते हैं उनसे मोस्टली है जो खड़ और खड़ी बनाए जा, बनाया जाता है। उसमें क्या होता है कि जो मिल होती है, वो जो प्रोसेसिंग हाउस है उसके अंदर जो बीज वगैरह है इनका प्रोसेस किया जाता है, सरसों को प्रोसेस किया जाता है। तो दो तरीके के, देखिए आप ये मिल देख रहे होंगे, इसमें एक साइड है जो खड़ खड़ी वगैरह ये निकली हुई है और दूसरी साइड क्या होता है कि तेल होता है जो इस जब इसकी प्रोसेसिंग की जाती है तो ये मोस्टली दो प्रोडक्ट बनते हैं, खड़ और तेल। इस तेल को बाद में प्योर किया जाता है, वापस प्योरीफायर से प्योर किया जाता है, उसके बाद मार्केट में सेल किया जाता है। वैसे ही खड़ी को क्या है पैकिंग वगैरह करके आप तक पहुंचा दिया जाता है। अगर मैं कॉस्टिंग की बात करूं कि कितनी कॉस्टिंग कैसे निर्भर करती है, कैसे कॉस्टिंग प्राइस है जो तय किया जाता है वो डिपेंड करता है आपकी सरसों पे और कपास के बीज पे। जब सरसों तेज होती है तो आप ये मान लीजिए अगर आप सरसों से बनी हुई खड़ या खड़ी खरीदते हैं तो वो आपको कॉस्टली मिलेगी। इसी प्रकार कपास के बीजों की मतलब कपास में अगर तेजी देखने को मिलती है तो आपको उसकी खड़ में भी तेजी देखने को मिलेगी, क्योंकि ये एक दूसरे पे डिपेंड करते हैं। इसी प्रकार जो प्रोसेसिंग फीस है, मिल है, वो लोग 20 लाख से 30 लाख 40 लाख रुपए लगा के एक पूरा फैक्ट्री खोलते हैं, एक प्लांट खोलते हैं। तो जो लोग क्या करते हैं, वो लोग ये प्रोडक्ट मंगवाते हैं जहाँ पे इसकी खेती होती है, वहाँ अपनी मिल में ये लोग प्रोसेस करके आपको खड़खड़ी तैयार करके मार्केट में पहुंचाते हैं। तो जो मिल वाले हैं वो जो प्रोसेसिंग फीस लेते हैं, मतलब अभी ऐसे नहीं होता कि आपने कपास दे दी और वो खड़ उतार के दे देते हैं, इस तरीके से नहीं होता। वो लोग खुद खरीदते हैं, उसके बाद पूरा प्रोसेस करते हैं, फिर आपको डायरेक्टली नहीं होलसेलर वगैरह को सेल करते हैं। इसी के साथ दोस्तों पैकिंग और लेबर चार्ज रहता है। इसमें लेबर ज़्यादा नहीं रखते हैं ये लोग, चार पांच लेबर रखते हैं। जो भी बड़ा प्लांट होता है बीस तीस लाख रुपए की जो मशीनें लगा के करते हैं उसमें चार पांच ही लेबर रखते हैं। और पैकिंग जो बोरियां वगैरह हो गई, कट्टे वगैरह, इस टाइप से किया जाता है। तो आप मोटा मोटी कॉस्टिंग है वो आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं सस्ते से सस्ता कैसे खरीदें। देखिए, जैसे मैंने बताया कि जो सस्ते से सस्ता है वो आप इस प्रकार खरीद सकते हैं कि जहां पे सरसों की खेती होती है, जैसे हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, यूपी हो गया। और अगर बात करें कपास के लिए तो कपास के लिए महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, जहां पे इनकी खेती होती है वहां से खरीद के लाते हैं तो आपको सस्ती पड़ती है। अब आप सोच रहे होंगे कि इतनी दूर से खल खरीदना पॉसिबल नहीं है, तो मैं आपको बता दूं जो सरसों वगैरह या कपास के बीज है वहां से खरीदे जाते हैं। ट्रांसपोर्ट ट्रकों वगैरह से माल आता है, जैसे ही माल पहुंचता है वहां पे मिल वाले प्रोसेस करते हैं, फिर उस माल को वापस लोड किया जाता है, आप तक पहुंचाया जाता है। अब सोचिए उस ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा भी आप पे ही लगेगा, जो होलसेलर होगा उसी पे लगेगा, जो एंड यूजर होगा उसी पे लगेगा। तो अगर आप सोचिए कि डायरेक्ट वहीं की मिल से लिया जाए, वहां पे एक तो मिल वालों को सस्ती से सस्ती सरसों मिलेगी या कपास के बीज मिलेगा, और दूसरी बात वहां से आएगा तो अच्छी वैरायटी का प्रोडक्ट आपको मिलेगा ही मिलेगा। और दोस्तों अगर पेमेंट की बात करूं तो पेमेंट इसमें दो प्रकार से होता है, एक तो होता है फुल पेमेंट और एक होता है पार्ट पेमेंट। फुल पेमेंट होता है वो जब आपकी जानकारी वगैरह नहीं होती या ब्रोकर बीच में नहीं होता तब आपका फुल पेमेंट लगता है। पार्ट पेमेंट तब लगता है जब अच्छी जानकारी हो जाती है मिल वगैरह वालों से, तो ये लोग क्या करते हैं, सात दिन की उधारी पे, पंद्रह दिन की उधारी पे, एक महीने की उधारी पे आपको माल दे देते हैं। कुछ अमाउंट आप पे करते हैं शुरुआत में और कुछ अमाउंट आप पार्ट्स में दे सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस business को शुरू करने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। सबसे पहले आपको दुकान और गोडाउन की जरूरत है। दुकान ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पे किसानों का आना जाना ज़्यादा हो, खेती से जुड़े हुए, पशुधन से जुड़े हुए लोगों का आना जाना ज़्यादा हो। इसी के साथ जो है वो आपको जीएसटी नंबर लेना अनिवार्य है तथा फर्म और कंपनी रजिस्ट्रेशन करवाएं। ये सब इसलिए ज़रूरी होता है कि जब आप व्यापार को बढ़ाते हैं तो आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं आती है। इसी के साथ इन्वेस्टमेंट की मैं बात करूं तो इन्वेस्टमेंट आपका पाँच से सात लाख कम से कम लगता है। लगाने को लोग बीस तीस लाख चालीस लाख रुपए भी लगा देते हैं। वो आप पे डिपेंड करता है कि कितना स्टॉक लेते हैं, दूसरा दुकान और गोडाउन किस हिसाब से लेते हैं। मोस्टली जो दुकानें हैं वो तीन महीने का जो पेमेंट होता है वो एडवांस लेते हैं, या कुछ जगह पगड़ी का भी सिस्टम है, वो आप अपने एरिया में पता कर लीजिएगा। अब बात करता हूं मैं प्रॉफिट की। देखिए प्रॉफिट डिपेंड करता है आपकी परचेजिंग स्किल पे। जितना आप उस जो भी मिल वाला है उससे बार्गेन करते हैं उसी पे डिपेंड करता है। और देखिए शुरुआत में ही आपको चोट लगने की संभावना रहती है, बाद में तो क्या होता है जब दुकान खुल जाती है आपकी तो आसपास के मिल वालों के जो ब्रोकर वगैरह होते हैं वो आपसे संपर्क करने लग जाते हैं। तो इसी के साथ जो शुरुआत होती है उसमें ज़्यादा माल खरीद के ना रखें और आसपास के अपने एरिया में पता कर लीजिएगा कि खड़ी या पशु पशुहार किस टाइप का उपयोग लोग लेते हैं। इसी के साथ अगर प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं तो 10% से 35% का ये business होता है। दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक बात और मैं बोलना चाहता हूँ, देखिए कुछ लोग होते हैं कि पीछे जब जीएसटी वगैरह लगा था तभी भी बोल रहे थे मंदी है, उसके बाद आज भी बोल रहे हैं मंदी है, अभी व्यापार करने का टाइम नहीं है। तो आप बताइए जो लोग 10 साल से बोल रहे हैं मंदी है, व्यापार करने का टाइम नहीं है, तो आप फिर कब करोगे व्यापार? ये सब तो हमेशा ही शुरुआत रहेगा, रेगुलर कंटिन्यू रहने वाला है। और अगर ऐसा मंदी का business होता तो मार्केट में लोग नहीं बैठे रहते। ये बात समझने की कोशिश कीजिए और स्टेप उठाइए। केवल वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा। जिस business में आपका दिमाग सही चल रहा है वो business सही है। एक स्टेप लेके व्यापार शुरू कीजिए। धन्यवाद दोस्तों। अगर मेरा, मेरा कुछ भी बात आपको बुरी लगे तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, कमेंट में आप बताइएगा कि अगला वीडियो किस प्रकार का चाहते हैं आप। धन्यवाद।